हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम युवराज सिंह, आप देख रहे हैं mobile technology YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में बताएंगे कि Google pay account कैसे बना सकते हैं। 2022 में Google pay account बनाने का क्या-क्या प्रोसेस है और Google pay account बनाने के बाद उसमें अपना bank account को कैसे ऐड करना है, सारा प्रोसेस मैं ए टू जेड इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो आपको इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखना है, बिना स्किप के देखना है, ताकि आप एक भी स्टेप को मिस ना कर सकें। फ्रेंड्स, अगर मैं चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक जरूर से कीजिएगा। चलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे आप Google pay account को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, Google pay account बनाने के लिए सबसे पहले Google pay ऐप डाउनलोड करना होगा। अगर आप पहले से डाउनलोड किया तो अच्छी बात है, नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप लिंक पे क्लिक कर आसानी से Google pay ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं पहले से Google pay ऐप को डाउनलोड कर लिया हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो सके। चलिए मैं यहाँ से डायरेक्टली Google pay ऐप को ओपन कर कर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इसमें कैसे आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। तो देख सकते हैं कि मेरे मोबाइल स्क्रीन पे यहाँ पे Google pay ऐप शो कर रहा है। इसको मैं यहाँ से ओपन करता हूँ। जैसे ओपन करेंगे तो यहाँ से सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आएगा। तो आपको यहाँ से अपना मोबाइल नंबर डालना है। ध्यान रखें आप मोबाइल नंबर वहीं डालें जो आपके bank account में रजिस्टर्ड है। इसके बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके फ़ोन में जो ईमेल होगा पहले से वो डिटेक्ट कर लेगा। तो आप चाहे तो यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद वेरीफाई करेगा आपका ईमेल एंड इसके बाद आपको यहाँ से एक लॉक चूज करना होगा। आप चाहें तो आपके जो मोबाइल का स्क्रीन लॉक है उसको भी यूज कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ से अपना न्यू पिन भी बना सकते हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल मेरा जो मोबाइल का लॉक है, जो पैटर्न है, उसी को मैं यहाँ पे रहने देता हूँ, जैसा कि मेरे मोबाइल स्क्रीन का जो लॉक है देख सकते हैं मैं उस पर क्लिक कर दिया हूँ। इसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो आपको अपने लॉक से वेरीफाई करना होगा। जैसा कि मेरा अभी पैटर्न लॉक है तो यहाँ से मैं पैटर्न को अनलॉक कर लेता हूँ। देख सकते हैं कि मैं अपना पैटर्न यहाँ से कर कर कंटिन्यू में कर दूंगा। इसके बाद यहाँ से अनलॉक हो गया। अब यहाँ पे मेरा Google pay account बन गया है। Google pay account बन जाने के बाद अब यहाँ से आपको bank account को रजिस्टर करना है, यानी ऐड करना है। तो कैसे करना है चलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर आपको ऐड bank account का ऑप्शन आ रहा है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से bank account add करने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपके Google pay में bank account add करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। इसके बाद यहाँ पे व्यू अकाउंट बैलेंस पे क्लिक कर देना है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं मैं अपना उंगली को प्रेस कर रहा हूँ, इस पर आपको क्लिक करना है व्यू अकाउंट बैलेंस पे। आप इस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपको अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे इस पर क्लिक कर कर आपको दिखा रहा हूँ। देखिए कि यहाँ पे मैं जैसे क्लिक किया तो यहाँ से ऐड bank account का ऑप्शन आ गया। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अपना बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेना होगा। आपका जिस भी बैंक में अकाउंट है उसको आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ऊपर ही आपको शो कर जाता है, जो मोस्ट पॉपुलर बैंक होते हैं उसका नाम आपको ऊपर ही देखने को मिल जाता है। तो अगर आपका बैंक का अकाउंट का नाम नहीं आ रहा है तो आप यहाँ से सिंपल सा सर्च कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं अपना बैंक का नाम यहाँ पे ऐड कर लिया है। नाम ऐड करने के बाद आपके फ़ोन में दो सिम लगे होंगे तो आपको यहाँ पे शो कर जाएगा। तो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है कि आप जिस नंबर से बना रहे हैं Google pay account वो सिम आपका सिम वन में लगा है या फिर टू में लगा है। आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ध्यान रखिए आपको इस सिम आपके फ़ोन में लगा होना चाहिए। तो मेरा वन है तो मैं वन पे क्लिक कर दूँ। इसके बाद आप देखेंगे तो नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, तो आपको सिंपल सा कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो बैंक ऐड हो जाएगा।
जैसे ही आपका bank account add हो जाएगा, इसके बाद आपको upi pin बनाना होगा। यहाँ पे जो आप पिन बनाएंगे आपको याद रखना होगा, जब आप पैसे का ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको इस पिन की ज़रूरत पड़ेगी। तो upi pin बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना एटीएम का लास्ट का छः डिजिट डालना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर आ रहा है छः डिजिट लास्ट का डालने का ऑप्शन, तो मैं यहाँ से अपना एटीएम का लास्ट का छः डिजिट डालता हूँ। इसके बाद अपना एक्सपायरी डेट डाल देना है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं डाल दिया हूँ। इसके बाद यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा और यहाँ पे आपके फ़ोन नंबर पे ओटीपी आएगा, जो कि यहाँ से ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा, या नहीं कर रहा है तो आप यहाँ से ओटीपी डाल सकते हैं। जैसे ही ओटीपी डालेंगे इसके बाद upi pin set करने का ऑप्शन आएगा। किसी किसी फ़ोन में फोर डिजिट का upi pin set करने का आता है, यहाँ पे छः डिजिट का आ रहा है तो आपको घबराने की बात नहीं है। आपके फ़ोन में अगर छः डिजिट का है तो आप छः डिजिट का यहाँ पे upi pin बना सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे में छः डिजिट का है तो मैं यहाँ से छः डिजिट का कोई भी upi pin बना लेता हूँ। और इस पिन को आपको याद रखना है, पैसे को ट्रांजैक्शन करते टाइम आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो देख सकते हैं कि मैं अपना upi pin डाल दिया। दूसरा बार आपको कंफर्म कर लेना है फिर से वही पिन डालकर। तो चलिए मैं फिर से वही upi pin को डालकर यहाँ से कंफर्म कर लेता हूँ। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं मैं फिर से वही पिन डाल रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको राइट का सिंबल मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका upi pin बन जाएगा। तो मेरा upi pin बन गया और मेरा bank account भी ऐड हो गया। तो सक्सेसफुल अब आपका Google pay account बन गया। आप चाहें तो आप पैसे को ट्रांजेक्शन कर सकते हैं या फिर अपना पैसा को यहाँ से चेक कर सकते हैं।